हम विदुर निती का स्वाध्या कर रहे हैं, तीसरा अध्या चल रहा है विरोचन और सुधनवा से समंधिते काक्ख्यान विदुर जी महराज सुना रहे हैं पाँच में शलोक में ये इतियास प्रारम हुआ उससे पहले चोथे शलोक में ये कहा की जब तक मनुश्य की पुन्न कीरती जितने समय इस लोक में गाई जाती यह उतने समय वो स्वर्ग लोक में पूजित होता है मनिश के दौरे यह कहा कि इस लोक की जो उत्तम कीर्फी है वो हमें स्वर्ग में भी पूजित कराती है और अत्रापी उदाहरंती इमम इतियास हम पुरातनम यहाँ पर एक पुराना इतियास प्रस्तुत किया जाता है, जो केशिनी के लिए विरोजन और सुधनवा के बीच हुआ था केशिनी नाम की कोई कर्णिया थी और स्वैमवर उसका विवा हो रहा था विशिष्ट पति कामना से, विशिष्ट पति की इच्छा से ये स्वेमवर विवार रचाय गया था तो वहाँ पर सुधनवा नाम का एक ब्रामन आया और उदर से एक विरोचन जो प्रलाद का पुत्र था असुरू में से विरोचन भी पहुँच गया तो केसिनी ने कहा कि ब्रामन स्रेष्ठ होते हैं ये दिती पुत्र जो विरोचन ये स्रेष्ठ है यदि ब्रामन स्रेष्ठ है तो फिर मैं सुधनवा से ही क्यों न विवा करूं ऐसा केसिनी ने विरोचन के सामने ये बात कही विरोचन ने कहा कि हम लोग स्रेष्ठ हैं प्रजापती के बड़े पुत्र हैं हम और हम स्रेश्ठ हैं और हमारे ही अस्माकम खलू इमेलो का के देवा के दिज़ात है नौवे स्लोक में ये बात उसने कही केसिनी बोली कि यहे वावाम प्रतिक्षाव उपस था ने नहे विरोचन यही हम दोनों प्रतिक्षा करते हैं सुधन्वा प्राते काल यहां आएगा और पस्यम वाम समागतों तुम दोनों को मैं वहां पर देखती हूँ ग्यारविस लोक में उसने कहा तथा बद्रे करिश्यामी विरोचन बोला कि ठीक है यदा तम भीरू भास से जैसा तुम भाशन कर रही हो उसने भीरू संबोधन किया है यहां पर विरोचन ने क्योंकि भीरू इसलिए कहा कि वो उसकी बात को नहीं मान रही है और पहले यह कहती है कि प्राते काल मैं तुम दोनों को देखूंगी सुधन्वा नम जमाम चैवा प्रातर द्रश्टा से संगतव ठीक है मैं आता हूँ प्राते काल सुधन्वा और मुझे तुम देखना यह भीरू एक दूसरे अर्थ से भी प्रयो किया जाता है धर्म भीरू धर्म से जो डरने वाला होता है उसको भीरू कहते है इश्वर से भगवान से धर्म से एक ही बात है धर्म से जो डरने वाला है उसको भीरू शब्द से कह देते हैं तो यहाँ पर विरोजन ने केशिनी को भीरू शब्द से संबोधन करके उसको डर्पोक और काहसिद नहीं किया है धर्म भीरू एक अच्छा सम्मान सुचक शब्द का प्रयोग किया है कि ठीक है हम कल दोनों आते हैं और आप यहाँ पर हम मिलेंगे तो अब यह समवाद सुरू होता है विदुर जी इस आख्यान को इस हितियास को सुनाते हैं कि अतीतायाम शर्वर याम शर्वरी कहते हैं रात्री को जब रात्री बीत गई उदिते सूर्य मंडले और सुबह प्राते काल जब सूर्योदे हुआ अथा जगामतम देशं सुधनवा राजसत्तमा हे राजसत्तम वहाँ पर सुधनवा पहुंच गया विदुर जी धृत्राष्ट को राजसत्तम नाम से संबोधन कर रहे हैं कि हे स्रेष्ट राजन जैसा कि केशिनी ने कहा था कि मैं तुम दोनों से यहां मिलती हूँ तो उस देश में पहुँच गया सुधनवा विरोजनो यत्र विभो केशिन्या सहिता स्थिता जहां पर विरोचन है विभू विभू संबोधन राजन के लिए है तृत्राष्ट के लिए है विभू केशिनी के सहित जहां पर विरोचन पहले ही विराजमान था केशिनी के सहित विरोचन पहले ही विराजमान था सुधनवा चे समागच्छत प्रालादिम केशिनिम था तो सुधनवा जो था वो प्रालाद का पुत्र जो विरोचन था और जो केशिनी थी वहाँ पर उपस्थित वहाँ पर पहुँच गया समागच्चन विरोचन के पास पहुँच गया विरोचन और केशनी पहले ही थे उन दोनों के पास वहाँ पर सुधनवा भी पहुँच गया समागच्चन द्विजम द्रिश्टवा केशनी हे भरत स्रेश्ट केसनी ने आए हुए ब्रामन को देख करके सुधनवा ब्रामन है द्विज है दो बार जिसका जन्म होता है उसको द्विज कहते हैं एक माता के गर्ब से और एक आचारी के गर्ब से आचारी को भी आचारी भी बच्चे को अपने गर्ब में रखता है उसको पालता पोस्ता है, शिक्षा की दृष्टी से, संसकारों की दृष्टी से उसको बड़ा करता है, उसके अंदर जो कुछ कमी है उसको दूर करता है, उसको जो अच्छा दे सकता है, वो देता है, तो आचारी के गर्ब से जो पैदा होता है, उसको द्विज कहते हैं, ये और हमारे जो दांत होते हैं इनको भी द्विज कहते हैं एक बार छोटे बच्चे के दांत आते हैं फिर एक बार दांत आते हैं तो ये दो बार पैदा होने के कारण से द्विज कहा जाता है उसे द्विज ब्रामन को देख करके केशनी उठी आसनम तस्मई पाद्यम अरग्यम ददव पुना उसको आसन दिया पैर्ध होने के लिए जल दिया और आचमन करने के लिए पीने के लिए जल दिया अर्गे जो है आच्मन के जल को अर्गे कहते हैं पाद्य कहते हैं पैर धोने के लिए आसन दिया बैठने के लिए हमारी जैसे परमपरा है उसके अनुसार पहले आसन देते हैं पैर धोने के लिए जल और मुख धोने के लिए मुख प्रक्षालन के लिए जो जल होता है उसको आर्गे कहते हैं ये सब दिया सुधन्वा बोलता है तो जैसे अपने स्थान पर वो ब्रामन आया है तो केशनी ने उसके लिए जो आसन दिया उस आसन पर पहले ही वो बैठा हुआ था विरोचन जो है विरोचन भी उसको बोल दिया कि मेरे साथ इस आसन पर बैठिये सोने का जो आसन है स्वर्ण निर्मित जो आसन है केशनी ने तो बोला ही उसने भी कह दिया इस ञोने का आसन इसपर बैठा था उसी के लिए का उन्वालवे हिरनमयम प्रालादे तो सुधन्वा कहता है प्रालादे प्रहलाद सब्द होता है और एक प्रहलादी जैसे दशरत सब्द होता है और एक दाशरती दशरत का जो पुत्र है दाशरती राम को कहते हैं इसी तरह से प्रहलाद का जो पुत्र है विरोजन उसको प्रहलादी शब्द से कहा जा रहा है तो प्रालादी को संबोधन में प्रालादे बनता है वो सुधनवा कहता है ठीक है इस आसन को मैंने ऐसे स्पर्ष करता है अन्वाल अभे अन्वाल अभे स्पर्ष करता हूं इस वरण मैं आसन का जो तुमारा ये स्रेष्ठ आसन है इसको मैं केवल मैं सपर्ष करता हूँ एकत्व मुपसन्नो नत्वा से एहम त्वयास है एकत्व बराबरी को प्राप्त हुआ मैं इस आसन पर इस आसन पर तो वो बोठे जो तुमारे बराबर हो और मैं तो तुमारे से स्रेष्ठ हूँ मैं इस आसन पर नहीं बैठोंगा एकत्व मुपसन्नो एकत्व को प्राप्तुवा व्यक्ति इस आसन पर बैठने का अधिकारी है नत्वा से यहां पर एकत्व मुपसन्ना इसके बाद अपनी तरफ से वाक के पूरा करेंगे एकत्त को प्राप्त हुआ व्यक्ति ही जासन पर बैठे पर मैं नहीं बैठोंगा नत्वा आसे एहम त्वया से है मैं तुम्हारे साथ ही जासन पर नहीं बैठोंगा तो विरोचन गुसे में आकर के बोला तवार हतेतु फलकम कूर्चम वाप्यत्वा ब्रिशी सुधन्वन तौम अरहोसी नत्वम अरहोसी मया सह समासनम तुम्हारे लिए तो कोई फलक लाय जाए लकड़ी का पाटा लाय जाए दर्ब का कोई आसन दिया जाए कोई ब्रिसी बटेवे दर्ब से बना पीड़ा जो होता है वो तुम्हारे लिए लाय जाए ही सुधनवन तुम न अरहोसी तुम मेरे साथ बेचने के लायक काबिल नहीं हो मेरे साथ बेचने की पातरता तुमें नहीं है तुमारे लिए तो कोई फलक कोई काष्ट का पटा कोई पीडा इस तरह कोई चीज़ लाई जाए सुधनवा बोला देखो ऐसी बात नहीं है पितापुत्रो सहासीताम साथ साथ या तो पितापुत्र बैठ सकते हैं दो कोई ब्रामनों तो वो बैठ सकते हैं क्षत्रियों अपी यदि दो क्षत्रियें हैं समान मित्र बल वाले राजा वो बैठ सकते हैं व्रिद्धो वैश्यो और कोई दो व्रिद्ध हैं वो बैठ सकते हैं और कोई वैश्य हैं वे बैठ सकते हैं दो और शुद्र दो शुद्र हैं तो वो बैठ सकते हैं ना तु अन्यव इतरे इतरम एक दूसरे के साथ कोई इन से अतिरिक थोड़ी बैठ सकते हैं अन्य जो दो ह वो एक दूसरे के साथ नहीं बैठ सकते, मैं ब्रामन हूँ, तुम अशुर हो, मैं और तुम दोनु एक आसन पर कैसे बैठें। मैं उपर बैठा हूँ, और वो तुम्हारा पिता नीचे बैठा है, और फिर उपासी ते, मेरी उपासना करता है, सेवा करता है। जियान की दृष्टी से बच्चा, उमर में बच्चा नहीं था, जियान की दृष्टी से बच्चा कह रहा है, कि बाला तुम सुखे दितोगी है, घर में ऐसे बड़े लाड़ प्यार से पल करके बड़े हो गए हो, शिष्ट अचार को जानते नहीं हो, इसलिए तुम मुझे अपने साथ बैठने को कह रहे हो, अज्यों भावती, वई बाला, पिता भावती, मनों ने कहा है, कि बाल की परिभासा की है, जो अज्यानी है, वो बालक होता है, पिता भावती, मंत्रदा, जो मंत्रदा होता है, विचार देने वाला होता है, वो पिता हो जाता है, जिस पि पिता है बालक है वो पिता हो जाता है और पिता पुत्र हो जाता है जो जियान में बढ़ गया है एक जो एक पिता पुत्र का रिलेशन है शरीर का वो तो बना रहता है कि ये पिता है ये पुत्र है पर जियान का जो रिलेशन है वो चेंज हो जाता है पिता पुत्र का जो रिल पर एक ज्यान का अलग रिलेशन एक पैदा हो जाता है, कि जो ज्यानी है वो पिता है हमारे यहां, और जो अज्यानी है वो बालक है, तो सुधन्वा कह रहा है, पिता ही ते समासी इनम माम, मुझ बैठे हुए कि नीचे बैठ करके, मैं आसन पर बैठा हूँ और तुम्हारा अधय उपासीत, वो मेरी सेवा करता है, उपासना करता है मनि यां सेवा करता है, बाला सुखे दितोग यहे, तुम तो घर में जो है शुक से बढ़े हो, पले हो, बोलते हैं न, सुक से पले हो, न तुम कींचन बुद्ध से, वीरोजन कैने लगा, विरोचन कहने लगा है है सुधन, सुधन वन, असुरेशु, हम असुरूं के पास जो भी अच्छा धन है, हिरन्य है, गाय और घोडे हैं, और जो धन है, उसकी सर्थ लगाकर हम उनसे प्रशन पूछें, जो इस हमारी स्रेश्टता के विशह में कोई जानते हैं, हम दोनों में कौन स्रेश्ट हैं, इस बारे में उनसे प्रशन पूछें, प्रशन प्रच्छाव, हम प्रशन पूछें ये विदू, जो हमारी स्रेश्टता के बारे मे जानते हैं सुधनवन विपने तेना मलव, सोना, गाय घोडे और जो धन अच्छे से अच्छा है अन्य जो धन है उसकी सर्थ लगा कर तेन उस धन के द्वारा हम विपने शर्थ लगाते हैं शर्थ में उसे लगा करके तेन धनेन उस धन के द्वारा प्रशनम पृच्छाव हम प्रशन पूछते हैं ये विदु जो इस विशे में जानते हैं सुधनवा बोला बिल्कुल ठीक हिरन्यम चे गवास्वम चे तवय वस्तु विरोचन हे विरोचन हिरन्य गाय घोडे और धन तो तुम्हारे पास ही रहने दो हम प्राणों की बाजी लगा कर प्राणों का ये जो शर्त है वो लगा करके पूछते हैं ये विदू जो हमारे स्रेष्ठत्व को जानते हैं जो हमारे बारे में जानते हैं कि कौन स्रेष्ठ है केसनी वहाँ पर बैठी है और उसके सामने ये चर्चाएं चल रही है कि हम प्राणों की शर्त लगाते हैं ये सोनना चांदी और मतलब जो विजई हो जाएगा उसको उसको उसके हाथ में प्रान होंगे तो प्रानायोस्तू पड़म कृत्वा प्रानों की शर्त लगा करके हम प्रश्ण पूछते हैं ये विदू जो हमारे इस बारे में जानते हैं विरोजन्य का आवाम कुत्र गमिश्या प्रानायोर विपने करते प्रानों की बाजी लगा कर प्रानों की शर्त लगा कर हम कहां जाएंगे हम दोनों प्राणों के शर्ट लगा कर कहां प्रश्ण पूछेंगे क्योंकि वो कहता है ना तु देवेशु हमस्था ता देवों में तो मैं नहीं रहूंगा देवों पर मुझे भरोशा नहीं है दो थे ये देव और अशुर प्रजापती के अभी मैंने कल आपको सामने ये बात कही थी कि प्रजापती की दो संतान थी एक देव थे दूसरे अशुर थे अशुर जो है वो बड़े थे देव छोटे थे तो वो कह रहा है नहीं तु देवेशु हमस्था ता मैं देव को अपना नेरणायक नहीं बनाऊँगा नै मानुषेस। और मनुष्यों को भी नहीं बनाऊंगा और अशुरू को तुम नहीं बनाऊँगे हम कहा जाएंगे प्रानों की शर्ट लगा करके किस से पूछेंगे ये जो है मध्यस्थ किस को बनाएंगे विरोजन असुरों की अपेक्षाद देओं और मनुश्यों को वो हीन समझ रहा है असुरों की अपेक्षाद देओं को और मनुश्यों को हीन समझ रहा है वो इस प्रस्ण को पूछ लें के लिए उनके पास इंता अनुभू कर रहा है कि हम उसके पास देवों के पास या अश्रों के पास नहीं जाएंगे तो सुधनवा कहता है कि चलो इसका निरना तुम ही कर देता हूं कहा जाना है कहा जाएंगे ये बात भुमिका के रूप में मैंने कल आपको बताई थी कि प्रजापती की दो पतनी थी, एक दिती, एक आदिती, दिती के जो पुत्र हुए उनको अशुर कहते हैं दैत्य, और आदिती के जो पुत्र हुए उनको आदित्य कहते हैं देव, अशुर बड़े थे, आयुशक्ति में विलवान थे, देव छोटे थे, कस्यप प्रजापती क उत्तरा धिकारी के रूप में बड़े होने के कारण ये प्रिथवी असुरों को प्राप्त हुई असुरों ने अपने भाई देवों को भूमे का कुछ भी भाग नहीं दिया तो देव और असुरों में दाय भाग निमित बड़ा भारी युद्ध हुआ कई सो वर्स चलता रहा इसी को देवासुर संग्राम कहते हैं अंत में असुरों अभीमान के कारण पराभूत हो गए और देवों की विजए हुई ऐसी कथा है तो अब ये जो विरोचन है वो कहता है कि देवों में मैं नहीं ठहरूँगा मतलब उनको अपना मध्यस्त नहीं बनाऊंगा और मनुश्यों को भी मैं मध्यस्त नहीं बनाऊंगा वो तो हम से बहुत चोटे हैं तो हम कहां जाएंगे विरोचन ने जब ये बात कही तो सुधनमा कहता है पितरम ते गमिश्यावा प्राण और विपने कृते हम तुमारे पिता के पास चलते हैं वो ही बताएगा कितनी मतलब बड़ी बात कह दी कि पिता का ही नाम ले दिया उसके कि हम पिता के पास चलते हैं तितरम तेग मिश्यावा, तुम्हारे पिता के पास चलेंगे, प्राणु की शर्त लगा करके, पुत्र स्यापिस से हेतो प्रलादो नानृतम वदेत, मुझे विश्वास है कि पुत्र के हेतो से भी प्रलाद जूठ नहीं बोलेगा, ये भारतिय संस्कृती का उज्वल चित् कि सुधन्वा को ये द्रण निश्चे था कि प्रलाद आसूर होते विए भी पुत्र के लिए जूठ ही बोलेगा, भारतिय संस्कृती सत्य को सर्वो पर इस्थान देती है, धर्म सास्त्रकारों ने सत्य की महिमा को वर्णन करते विए, सो अस्वमेद, एक तरफ और सत्य ए अन्तिमकोटी का जो पुन्य जिन को मिलता है, वो अस्वमेद, यज्जी का परिणाम बता है, और ऐसे सो अस्वमेद करें, और एक सत्य भाषन करें, तो उसकी तुल्ना में उससे भी अधिक मैत्व बता है, तो विदुर जी कहते हैं, एवम कृत पणव कृद्धों, तत्र अभी जग मतुस्त दा, विरोचन, सुधनवानों, प्रलादों यत्रतिष्ठती, जहां पहलाद, जहां पर पहलाद था पहले से ही, तो विरोचन और सुधनवा दोनूं प्रतिज्यां बद्धों करके, और क्रोध में भरे हुए वहां पहुँच गए, प्रलाद के पास, पण शर्थ, कृत पणव शर्थ लगा करके पहुँच गए, प्रलाद केता है, इमवतो संप्रद्रिष्येते याभ्याम नयचरितम सह, अरे ये दोनों आज कैसे साथ साथ दिखाई दे रहे हैं, कभी पहले तो इनको देखा नहीं था, याभ्याम नयचरितम सह, जिन दोनो ने कभी साथ साथ गमन नहीं किया, विचरण नहीं किया, आज कैसे दिखाई दे रहे हैं, आशी विशावीव कृद्धो, आशी विशर्थ को कहते हैं, दो भयानक जैसे सर्थ होते हैं, क्रोद में भरे हुए, एक मार्गव इहागतो, एक मार्ग वाले, मनि एक ही मार्ग से यहां पर पहुंचे हैं, क्या चक्कर है, भयानक सर्पों के समान कृद्ध हुए, एक इमार्ग से यहां कैसे आगए, किमवई सहेवं चर्था, नप पुरा चर्था सह, विरोचनेत प्रिच्यामी, किंते सक्ष्यम सुधन्वना, अब प्रहलाज जी अपने बेटे से पूछ रहे हैं, किमवई सहेवं चर्था, तुम दोनु कैसे इस प्रकार साथ-साथ विचर्ण कर रहे हो, किम वही सह एवं चरथ निश्चे से वही निश्चे से कैसे तुम साथ-साथ विचरण कर रहे हो न पुरा चरथ सह कभी पहले तो विचरण किया नहीं ऐसे साथ-साथ गमन किया नहीं विरोचन एतत प्रिच्छामी विरोचन एतत ऐसा बन रहा है विरोचन इतत प्रिच्छामी मैं ये बात पूछना चाह रहा हूं किंते सक्षम सुधनवाना सुधनवा के साथ मित्रता हो गई है क्या तो विरोचन कहता है नमे सुधनवना सक्षम प्राणयोर विपना वहे मेरी कोई मित्रता नहीं है सुधन्वा के साथ मेरी कोई मित्रता नहीं है हम तो प्राणों की सर्थ लगा करके यहां आए हैं प्राणयोर विपनाव है प्राणों की सर्थ लगाए हुए है प्राला तत्वम प्रिच्छामी मा प्रश्णम अनृतम वदे विरोचन कह रहे हैं कि हे प्रालाद जूट मत बोलना, अन्रितम मावदे मतलब असत्य मत बोलना, वास्त्विक्ता पूछना चाहता हूं प्रश्ण के विश्य में असत्य मत बोलना, प्रहलाद कहता है, उदकम मदुपरकम वापी आनयंतु सुधन्वने, ब्रह्मन अभ्यर्चनियों सी स्वेता गव पीवरी कृत अब विरोचन ने कहा कि हम तो प्राणों की शर्त लगा करके आये हैं, और हम प्रश्ण वास्त्विक्ता को पूछना तत्वम पृच्छामी, तत्वम पृच्छामी वास्त्विक्ता को पूछना चाहता हूं, माप्रश्ण मान रितम वदे, तो अब प्रहलाद कहते हैं कि जल लाओ, मधुपर्क लाओ, मधुपर्क का मतलब होता है, जो मधु, सहद और दधी इन तीनों चीजों को मिला करके और फिर खाने के लिए जो एक कोई सम्मान, सम्मान नहीं आती थी जब हमारी घर में आता, तो सबसे पहले उसको मधुपर्क देते थे, मधुपर्क सबसे पहले आसन देते हैं, आसन के बाद पैर धोने का जल देते हैं, उसके बाद मुख प्रक्षालन के लिए जल देते हैं, आर्ग देते हैं, फिर खाने के लिए मधुपर्क देते हैं, ये क्रम है, विवास अंसकार में भी प्रारम में ये क्रियाई दोराई जा आसनम इदम विष्टरा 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 प्रतिग्री हताम ऐसे बोलते हैं फिर वो आसन पर बैठ जाते हैं पाद्यम पाद्यम प्रतिग्री हताम अर्ग्या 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 ये तीन बार तो उसको जोर देने के लिए कह रहे हैं ये जल है जल है इसको ग्रेंड कीजिए फिर मधुपर्का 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 प्रतिग्री हिदाम ओम प्रतिग्रेंडामी वो स्विकृति देता है कि ठीक है मैं इसको ग्रेंड कर रहा हूं मधुपर्क जो है वो घी की मात्रा और सहद की मात्रा जब विशम होती है तो अम्रित होते ह और सम्मात्रा में वो विश होते हैं तो दही में मिला करके और वो मधुपर्क देने के लिए कह रहे हैं उदकम मधुपर्कम वापी आनयंतु सुधनवने वो अपने आदमियों से बोलता है वहाँ पर घर में कि वह उदक लाओ, मदुपर्क लाओ, सुधनवा के लिए, ब्रह्मन अभ्धर्चनियों सी, ए ब्रह्मन तु हमारे सतकार करने के योग है, स्वेता गव पीवरी कृता, ये सफेद गाय खूब हमारी पाली पोसी हुई, खूब मोटा ताजा की हुई है, पीवरी कृता, ये संस्क्ति में जब ये आते हैं, छे प्रकार के विशिष्ट व्यक्तियों के लिए विशेष्ट सतकार की व्यवस्ता है, आचारिये, रित्विक, वर, वर कहते हैं दामाद को, और राजा, और प्रिये व्यक्ति और सनातक, जो गुर्कुल से पढ़ करके सनातक जाता है, तो वो भी राजा जितना पूजनी व्यक्ति माना जाता था, दामाद, राजा, प्रिये व्यक्ति और सनातक, आचारिये, रित्विक मानी, जो हमारे यज्यादी कर्म कांड को पूरा करवाता था, उसको रित्विक कहते थे, तो उसे अर्ग प्रदान करना कहते हैं, अर्ग उसके सम्मान को अर्गदान कहते हैं तो इस क्रिया में पहले जैसे मैंने बताया आपको आसन, हाथ पैर, धोने का जल, खाने के लिए मधुपर्क ये सब प्रदान करते हैं अर्चनी व्यक्ति को फिर भेंट भी दी जाती थी तो उस भेंट को वर कहा जाता था ब्रामन के लिए जो भेंट का द्रवे था गो थी खत्रिये के लिए ग्राम, वैशे के लिए अश्व इस तरह की विवस्था थी ब्रामन को वर के रूप में मतलब उसको खाना पीना तो हो गया साथ में उसको भेंट भी देते थे भेंट क्या देते थे, ब्रामन के लिए तो गाय देते थे, ख्षत्रिय के लिए गाउं दे देते थे, कोई राजा है तो गाउं दे दिया, और वैश्य है तो उसको अश्व देते थे, गवर ब्रामन सिवरा, ग्रामो राजन्य से अश्व वैश्य है से ऐसा हमारे जवस्थात तो इस नियम के अनुसा प्रलाद ने सुधनवा को ब्राह्मन समझते विए उसको गौ भेंट का निर्देश किया कि गौ पीवरी कृताब के लिए सफेद गाय हमने पाल पोस कर रखी हुई है मतलब हमारे पास सफेद गाय है जो बड़ी मोटी ताजा है च्छादूद देने वाली है वो आप हमारी भेंट स्विकार करें और आप मधुपर्क ग्रेंड करें तो सुधनवा कहता है उदकम मधुपर्कम चे पथीशुएव और पितम्मया उदक और मधुपर्क जो है ये तो मैंने पथीशुएव मार्ग में मानि प्रस्ण के निर्णे मार्ग में ही प्राप्त हो गया है हे पहलाद तुम मेरे प्रस्ण का ठीक ठीक उत्तर दे दो समझ लो मधुपर्क और गाय सब मिल गई मुझे उसका ठीक ठीक जबाब दे दो पथीशु मार्ग में प्राप्त हो गई, मार्ग का मलब प्रश्ण के निरणे मार्ग में मुझे तुमारे सत्य उत्तर से ही जल मधुपर का स्वागत सामगरी प्राप्त हो जाएगी इस समय स्वागत सत्कार की नहीं, प्रश्ण के उत्तर की अभिलासा है प्रशनी ये है प्रलात त्वम्तु में तथ्यम प्रश्णम प्रब्रूही प्रिच्छता मैं पूछता पूछ रहा हूं मेरे मेरे प्रश्ण का तथिक रूप में उत्तर देदो सत्य उत्तर देदो किम ब्रामना स्विद स्रेयां सा उता हो स्विद विरोचना ब्रामन स्रेष्ट होते हैं या विरोचन स्रेष्ट है ब्रामन स्रेष्ट है या विरोचन स्रेष्ट है ये मेरा प्रशन है ये प्रहलाद सारी चीजें आ गई तुम्तु मे तथ्यम प्रश्णं प्रभुही प्रिच्छताह प्रिच्छताह मे पूस रहे मुझ मेरे इस प्रश्ण का ठीक ठीक उत्तर देदू तथ्यम प्रुही तथ्यम प्रुही तथ्यम प्रश्णं प्रिच्छताह मे पूस रहे मुझ मेरे इस प्रश्ण का ठीक ठीक उ स्थवम पुत्र एक है मामा मेरा एक ही तो विरोजन पुत्र है और तुम दुसरी तरह ब्रामानो शाक्षादी उपस्थित है शाक्षाद की आस्थित है यहां पर खड़े हो मेरे सामने तयोर विवद तो प्रश्णम कथम असमत विधो बदेत अब दोनों में विवाद तो हमारे जैसे आदमी के लिए क्यों मोत इखटी कर रहे हो कथम अस्मत विदोवदेत हमारे जैसे आदमी तुम्हारे विवाद करते हुए दोनों के बीच में कैसे आए कैसे प्रशन का जबाब दे एक तरफ मेरा पुत्र और वो भी अकेला दूसरी तरफ तुम ब्राम्मान क रूप में साक्षाद मेरे सामने उपस्तित और तो नों भी विवाद कर रहे हो कैसे मैं प्रशन का जबाब दूँ सुधनवा बोला गाम प्रदद्यात वो और शाय यद्वा अन्यत्यात प्रियम धनम कहते हैं यह जो गाय मेरे को दे रहे हो ना यह अपने और इसको और शा है और अउरस मानि हिरदय से पैदा हुआ गाम प्रदद्यात वो और साय वो और साय राम आय देवा अपने आउरस पुत्र को गाय देदो यद्वान ने चात प्रियम धनम यह जो कुछ और भी प्रिया धन आए वो अपने बेटे को दे दो द्वयोर विविद तो तथ्यम वाच्यम जय मतिमस्त्वया हे मतिमान तुमारे द्वारा एक ही तथ्य वाणी बोलनी है अब हम दोनों विवाद कर रहे हैं हम दोनों जो है विवाद करने वालों के प्रश्ण का उत्तर यथार्थ तत्थ कहते हैं यथार्थ को, वो वाच्यम कहा जाना चाहिए, बस इतनी अपेक्षा है, धन की अपेक्षा नहीं, गाय की अपेक्षा नहीं, अपने औरस पुत्र को ये गो दे दो, और गो का अर्थ एक प्रिथवी भी होता है, तो प्रिथवी का राज्य दे दो, और जो कुछ ओर तुमारे पास अच्छा धन है प्रिये धन है वो दे दो जो भी प्रिये धन है स्वारणादी वो दे दो पर दो विवाद करने वालों के प्रस्न का यथार्थ उत्तर आपको इस समय अपेक्षित है प्रहलाद कहता है अथियो नयव प्रव्रुया सत्यम वाई दिवान रितम एता सुधन्वन प्रिच्छा में दुर विवक्तास में किम वसेत प्रहलाद कुछ राया इन से सुधन्वा से कि यदि कोई सत्य ना बोले या जोट बोल दे या सच भी ना बोले जोट भी ना बोले ऐसी रड़ी मिली बात कह दे एता सुधन्वन प्रिच्छा में ये सुधन्वन ये पूछना चाहता हूँ दुर्विवक्तास्मकिम्वसेत ऐसा जो दुष्ट वक्ता है, दुष्ट विवेचन करता है, मिध्या उत्तर देने वाला है, वो किस स्थिती को प्राप्त करता है, उसे क्या फल मिलता है, इस बात को मुझे बताओ. सुधन्वा बोला याम रात्रिम अधि विन्नास्त्री याम जय वक्षपराजित याम जय भारा वितपतंगो स्मताम वसेत तीन बातें कही उत्तर में कि कोई एक किसी पती की एक पत्नी है और एक पत्नी और आजाए महलब दो पत्नी इसको सपत्नी बोलते हैं तो किसी सपत्नी की रात जैसे बीटती है याम चरात्रिम जिस रात्री को अधि विन्नास्त्री मतलब जिसकी दूसरी एक वो और होती है सोक बोलते हैं क्या बोलते हैं एक सोक और होती है एक पत्नी और होती है उसकी रात जैसे बीटती है याम चरात्री वक्स पराजिदा जूए में कोई व्यक्ति हार जाए उसकी जैसे रात बीटती है और तीसरी बात कि याम चे भारा भी तपतांगो भार उठाने से पीड़ी तंग वाला व्यक्ती की जोएसे रात बीटती है दिन बर जैसे कोई भार उठाए कोई बोरी ढोए और फिर उसकी जैसे रात बीटती है विचारा करवटी बदलता रहेगा ज्यादा दुखता रहे ना शरीर एक स्थिती तक ये नेद अच्छी आती है परिश्व करने के बाद पर इतना परिश्व कर ले और शारीर की नस नस दुखे फिर उसकी रात कैसी बितेगी वैसा उसकी गती होती है जोट बोलेगा तो मनि जोट बोलने वाले को इतना बड़ा फिर पश्चाताप होगा मानसिक पश्चाताप जैसे ये तो शारीरिक कष्ट और मानसिक कष्ट भी है जैसे कोई पत्नी है दूसरी एक पत्नी है तो ये कोई शारीरिक कष्ट नहीं है ये तो मानसिक कष्ट का उधारन है जुए में कोई हार जाए ये भी मानसिक कष्ट का उधारन है और शरीरिक ये जो है कोई भार डोने वाला भार उठाने से पीड़ी तंग वाला व्यक्ति ये शारीरिक कष्ट है तो मानसिक और शारीरिक दुख को अनुभव करते हैं जैसे ये लोग, कृत सपतनी का स्त्री, सपतनी जिसकी साथी नहीं है, ऐसी स्त्री जुए में हारा हुआ भार डोने से पीड़ी तंग वाला पुरुस रात में जैसे नींद को प्राप्त नहीं होता, जागता रहता है, तो उसी दुख को अयथार्थ हुत्तर देने वाला भी प्राप्त नहीं जाएगी, ऐसा का, नगरे प्रतिरुद्धासन बहिर द्वारे भुक्षिता, अमित्रान भुये सह पश्चेद, यस साक्षी, यस साक्षमन रितम वदेत, सुधनवा ने अपनी दूसरी बात कही, कि नगर में प्रवेश से रोका हुआ हो कोई व्यक्ति, न नगर में वो उसकी चारु तरफ एक दिवार होती थी, उसमें नगर में सब को जाने का अधिकार नहीं था, तो नगर में प्रवेश करने के लिए नगरे प्रतिरुद्धा, वो अंदर जाने के लिए रोक दिया, बारी, भुखा बैठा है विचरा, बहिर द्वारे भुख् और वो भुखाई बैठा है, अमित्रान भुएसा पसेद यह साक्षम अनृतम वदेद, जो जूठी साक्षी देता है, जूठ बोलता है, वो अमित्रान भुएसा पसेद, बहुत अमित्रों को, सत्रों को देखता है, अमित्र मानि शत्रु, भुएसा मानि बहुत सारे, वो बहुत सारे सत्रों को देखता है जो शाक्षी को अनृत के रूप में, जूठी साक्षी देने वाला जो वदेत, सत्रों से गुरा हुआ व्यक्ति जिस दुख को अनुभव करता है, तो ऐसे ही जूठी साक्षी देने वाला व्यक्ति भी उस दुख को प्राप्त होता है मिथ्या साक्षी देने वाले व्यक्ति का कोई विश्वास नहीं करता है जूठी गवाई देने वाले कोई वो अपने एकाकी अनुभु करता है और उस सुने पन से उस loneliness बोलते हैं न उस एकाकी पन में मन में बहुत उसको पीड़ा होती है पंच पशु अन्रिते हंती दश हंती गवान रिते सुधनवा और अगली बात कहता है जैसे कि कोई आदमी पशु के लिए जोट बोले तो उसने पंच पशु अन्रिते पशु के लिए जोट बोलने पर पंच हंती यूं समझ लो कि पांच पीड़ियों को उसने मार दिया पांच जो पीडियें पसु के लिए जोट बोला तो पांच पीडियों को उसने मार दिया ये निंदा परक अर्थवाद है अर्थवाद जो होते हैं किसी चीज की प्रसंसा या निंदा करने के लिए बताए जाते हैं का प्रयोजन होता है कि भाई ये बुरा काम है ऐसा ही ठीक यूँ ही होता है ऐसा नहीं उसका भी प्राए मतलब पांच पीडियों को उसने मार दिया जो हमसे उपर पांच पीडियों हैं उनकी हत्या कर दी इसका तातपर ये है कि बहुत गलत काम कर रहा है जो एक पशु के लि गाय के लिए जूट बोलता है वो दस पीडियों को मार रहा है और फिर आगे शतम अश्वान रिते गोडे के लिए जूट बोल रहा है तो सो को मार रहा है और किसी अपने आदमी के लिए जूट बोल रहा है तो सहस्त्रम हजार पीडियों का हत्या कर रहा है तो यहां पर इस स्लोकार्थ दूसरा भी हो सकता है कि पशुआदी के लिए जूट बोलने के लोग में उसके पांच, दस, सो, अजार पूरवजों को स्मर्ण करके निंदा करकी जाती है कि यह तो इस कुल वाला आदमी है तो जूट बोलने वाली के पूरवजों की निंदा कराने वाला हो जाता है और इसका दूसरा अर्थी हो जाएगा कि पशुआदी के मारने से करम से पांच, दस, सो, सहस्तर प्राणियों के वद में जो पाप होता है पांच व्यक्तियों के वद में जो पाप, दस व्यक्तियों के, सो व्यक्तियों के, हजार व्यक्तियों के वद में जो पाप होता है वो उसको प्राप्त होता है अलब जूट बोलना बड़ा बुरा काम है, पातक है तो इसको नहीं करना चाहिए सोने के लिए जो जोट बोलता है वो उत्पन हुए या आगे उत्पन होने वाले उन सब को मार रहा है सर्वम भूम्यन रितेव हंती और भूमी के लिए भूमी के लिए जो जोट बोलता है वो सभी को मार रहा है मास में भूम्यन रितम वदे इसलिए भूमी के लिए जोट नहीं बोलनी चाहिए भूमी के लिए जोट बोलने वाला सर्वम हंती सब कोई मार रहा है इसलिए भूमी के लिए जूट नहीं बोलनी चाहिए ऐसा संदेश दिया गया उत्पन हुए और होने वाले व्यक्तियों को मारने का विप्राए वैसा ही समझें पहले अभी जो पहले वाले श्लोक में बताया कि समाज में उसके निंदा करते हैं कि ये ऐसा आदमी है लोक में जो जूट बोलता है उसके निंदा करते हैं तो इस भाव से ये बात कही गई है तो यहां कुछ एक दूसरा संदेश भी साथ में दिया जाए भूमी सब्द से भूमी के लिए भूमी तुली यहाँ पर केशीनी सामने खड़ी है सुधनवा कहता है कि केशीनी के लिए तुम्हें जूट नहीं बोलनी चाहिए हे पहलाद भूमी के समान जो केशीनी को पुत्र की भारिया के रूप में प्राप्त करने के लिए जूट बोलोगे तो तुम भी महापापी कहलाओगे अब पहलाद कहता है कि जी सत्थ तो यही है मत्ता स्रेयान अंगीरा अंगीरा इसके पिता का नाम है सुधनवा के मत्ता स्रेयान अंगीरा सत्थ तो यही है अब सत्थ की बात कहते हो तो कि मुझ से स्रेष्ट अंगीरा है सुधनवा त्वद विरोचन हे विरोचन तुमारे से स्रेष्ट ये सुधनवा है मेरे से स्रेष्ट इसका पिता है तुमारे से स्रेष्ट त्वद मानि तुमारे से स्रेष्ट सुधनवा है माता से स्रेषी मातू और तुमारी माता से इसकी मासरेश्ट है तस्मात्तम तेन वही जिता तो इस तरह से तुमारे जो शर्त थी उसमें तो तुम हार गए सुधनवा के द्वारा तुम जीत लिये गए अर था तुम पराजित हो गए सुधनवा जीत गए और तुम हार गए पहलाद बोले हे विरोचन ये सुधनवा तेरे प्राणों का स्वामी है हे विरोचन ये जो सुधनवा प्राणों की शर्ट लगाई थी तो ये सुधनवा तेरे प्राणों का स्वामी है क्योंकि तु इससे बाजी में हार गया है शर्ट में हार गया है तो हे सुधनवन मैं तेरे द्वारा दिये हुए विरोचन को अब पहलाद कह रहा है सुधनवा से कि हे सुधनवन मैं तुम से मांग रहा हूँ अपने बेटे को क्योंकि अब तो ये तुम्हारे अधीन है तुम्हारा ही है अब तुम जो चाहो इसको मारो जिन्दा रखो जो भी करो ये सुधनवन मैं तेरे द्वारा दिये हुए इस विरोचन को पुनह चाहता हूँ बलब तुम मुझे इसको वापिस दे दो प्राणों की बाजी में जीत कर भी इसे प्राणदान कर दो ये कह रहे हैं सुधनवा बोला कि यद धर्मम अब रिनी था तुम ने कामना से धर्म को नहीं छोड़ा ने कामाद अन्रितम वदी तुमने कामना से जूट नहीं बोला कामना से तुमने मिथ्या नहीं बोला जूट नहीं बोला पुनर गदामी ते पुत्रम तस्माद प्रहलाद दुरलबं इसलिए पहलाद मैं इस दुरलब पुत्र को तुमें पुन दे देता हूँ कामना से मोह वस तुमने जूठ नहीं बोला तुम्हारे दुरलब पुत्र को तुम्हें वापिस लोटाता हूँ प्राणों की बाजी में हार जाने पर भी इसको जीवन प्रदान करता हूँ ऐसा सुधनवा ने पहलाद को कहा एस प्रलाद कुट्रस्तु इमायादत तो विरोचना हे पहलाद मैंने इस विरोचन को तुम्हें दे दिया पाद प्रक्षालन म कुरियात कुमारिया सन्निधू ममा अब केशी निस्त कुमारी जो सामने उपस्तित है कुमारी के सन्निधी में ये मेरा अब पैर्ध होए, पाद प्रक्षालन करे तो विरोचन केशनी के सम्मुख मेरे पैर्ध होकर अपनी अपेक्षा मेरी स्रेष्टा को स्वीकार करे विदुर बोले तस्माद राजेंद्र भूम्यर्थे नानृतम वक्तु मरहसी ये इतियास सुनाने के बाद आब विदुर जी कह रहे हैं ये पूरा इतियास सुनाया केशनी के लिए सुधन्वाव विरोचन के बीच में जो इतियास हुआ था तस्माद हे राजेंद्र धृतराष्ट पूरोक्त इतियास को ध्यान में रखते हुए भूमी अर्थात राजे के लिए तुम्हें जूट नहीं बोलना चाहिए भूमी अर्थे नानृतम वक्तु मरसी भूमी के लिए जूट बोलना योग्य नहीं है नानृतम वक्तु मरसी अनृत बोलना के योग्य नहीं हो पुत्र के लिए सत्य को ने बोलते वे, सत्य को प्रकट ने करते वे, पुत्र और मंत्रियों के सहित नास को प्राप्त ने हो, ये हमारी इच्छा है, ये हमारी इच्छा है, कौन कह रहा है, विदुर जी कह रहे हैं दृतराष्टर को, कि मागमाय ससुता मात्यो सुत और अमात्य पुत्र और मंत्रियों सहित वो पुत्र के लिए नास को प्राप्त पुत्र के लिए अशत्य बोलते हुए नास को प्राप्त मत हो वो पुत्र के लिए सत्य नय बोलते हुए पुत्र के लिए सत्य बोलते हुए अर्थात पुत्र के लिए सत्य अब्रुवन का मतलब होता है ने बोलते हुए पुत्र के लिए सत्य ने बोलते हुए नाश को प्राप्त मत हो यदि पुत्र के लिए सत्य नहीं बोलोगे तो नाश को प्राप्त हो जाओगे सत्य नहीं बोलोगे तो नाश को प्राप्त हो जाओगे तो वो कहना चाह रहे हैं मा गमा ससुता मत्या नाशम नाश को प्राप्त मत हो अपने पुत्रों रमात्यों सहीत हमात्य कहते हैं मंत्रियों सहीत नाश को प्राप्त मत हो पुत्रार्थम अब्रुवन पुत्र के लिए सत्य नय बोलते हुए पुत्र के लिए सत्य बोलने में जिज़का रही है तो इससे तुम्हार नाश हो जाएगा तो पुत्र के लिए सत्य नय बोलते हुए नाश को प्राप्त मत हो ये इतियास की बड़ी चानक ने भी अपने कोटिल एर्थ सास्तर में का आ है राजाओं के लिए कि राजा लोग जो होते हैं इतियास रवन करें ये राजा की दिंचरिय का विधान किया है वहाँ पर पस्चिमम इतियास रवने दिन का जो उत्रार भाग है वहां दिन्चरिया दियेगी प्रातेकाल क्या करें फिर मध्यान में क्या करें दोपेर में क्या करें सुबह क्या करें और दिन के उत्रार्द में क्या करें रात्री में क्या करें राजाओं की एक दिन्चरिया दिये उन्होंने तो उसमें एक जगह कहा है कि इतियास श्रवन करें इतियास सुनने से हमारे को गौरव आता है स्वाभिमान आता है जैसे स्वामे जी भी बोलते रहते हैं कि हमारे पूरवज जैसे थे और हम कैसे हो रहे हैं दृतराष्ट को समझाने के लिए यहां पर इतियास की बात कही तसमात पद से इतियास का संकेत किया और उसका फल बताया कि तसमात इस कारण से इतियास को याद रखते हुए पुत्र के लिए जूट मत बोलो और था पुत्रमात सहित नश्ट हो जायोगे नदेवा दंडमादाय रक्षंती पशुपालवत देव जो होते हैं वो दंड लेकर के पशुपालक की तरह दंड नहीं देते हैं जैसे पशुपालक होते हैं दंडा हाथ में लेकर उनको हाकते रहते हैं या उनको पिटाई करते हैं तो देव जो होते हैं वे दंड ले करके पशुपाल की भाती न रक्षा करते हैं और न ताड़ना करते हैं यम तु रक्षी तुमे इच्छनती बुद्ध्या सम विभजनती तम जिसकी रक्षा करना चाहते हैं बुद्धी से उसको युक्त कर देते हैं दूसरे अध्याय में भी एक बात आई देखिए, दूसरे अध्याय का 81 नंबर स्लोक, आप निकालिए, उस तक आपके सामने है, यस्मई देवा प्रयचंती, पुरुशाय पराभवं, बुद्धिम तस्याप कर्शंती, सोवाचीनानी पश्यती, यहां पर भी देव शब्द है, देव जिसको पराभव देना चाहते हैं, उसकी बुद्धी हर लेते हैं, और वो गलत काम करने में लग जाता है, यहां तो देवा भगचन है, देव जो हैं, वो उसकी बुद्धी हर लेते हैं, यह बिगड करके फिर भगवान पर चला गया, यह जो देवा शब्द है, इसकी व्याख्य मैं अभी बताऊंगा, बड़ी अच्छी इंट्रेस्टिंग व्याख्या है, देवा बिगड करके ल बुद्धी हर लेता है, जब इसकी मती हर लेता है, जब उसको दंड देना होता है, तो यहां पर तो यह कहा, कि उसका पराभव जब चाहते हैं देवा, तो उसकी बुद्धी हर लेते हैं, और यहां कहा, कि जब उसको फल देना होता है, उत्तम फल देना होता है, तो बुद इसी चीज़ के पीछे पड़ते हैं चरवाहूं की तरह हैं दंडात में लेकर के और जो आसुरी शक्तियां या विरोधी शक्तियां उनको दूर नहीं अटाते हैं बद्धी दे देते हैं और वो अच्छे काम करता रहता है तो यहाँ आपको ये समझना है कि ये देव कुन हैं तो ये जो देव हैं ये हमारे करम ही हमारे देव हैं जिसको हम भाग्य कहते हैं वो है ये देव दो शब्द होते हैं एक दैव और एक पुर्शार्थ दैव का मतलब होता है जो देव का जो समू है उसको दैव कहते हैं देव का मतलब है हमारा भाग्य और भाग्य क्या होता है हमारे पिछले कर्मू का जो एक समू है वही हमारा भाग्य होता है पीछे जो हमने आज तक किया ह है वही हमारा भाग्य है उसी को देव कहते हैं तो इसको आप ऐसा समझे पूर्वकृत जो हमारे सुब असुब कर्म होते हैं उनके अंसार फल भोगने के लिए ये जो भूमी का निर्मान है इसको हम भाग्य कहते हैं अंग्रेजी में दो शब्द आते हैं एक फ्रीविल और ए ऐसी चर्चा की जाती है कि भई फ्रीविल बलवान है या फिक्स्ट फेट बलवान है हम हमारे लिए जो है ये सब कुछ फिक्स्ट है या कुछ फ्रीविल भी काम करती है तो देव बलवान है या पुर्शार्थ बलवान है ऐसा देव और पुर्शार्थ में कौन सा बलवान दैव का मतलब fixed fate, पुर्शार्थ का मतलब free will, दैव का आर्थ है fixed fate, जो fate होता है, F-A-T-E, तो वो fixed है या पुर्शार्थ, free will जो है, वो बलवान है, ऐसा विचार करते हैं, तो उसके बारे में यह समझ लो, कि दोनों का अपना-पना स्थान है, जो आदमी यूं कहता है कि सब कुछ पुर्शार्थ से ही होता है, और पुर्शार्थ को ज्यादा महत्व देता है, और जो हमारा भाग है उसको भूला देता है, तो अभिमानी हो जाता है, वो हैंकारी हो और एंकारी व्यक्ति का फिर नास हो जाता है, एंकारी हो जाता है, देरे देरे पता नहीं चलता है, और उसका फिर नास हो जाता है, अभिमान जो है, सब कुछ का सरवं में अभिमान आए से एक जगें आएगा, कि सब कुछ अभिमान हमारा नास कर देता है, तो जो पॉरुष को महत्व देता है वो अभिमानिली हो जाता है और केवल जो देवыт महत्व देता है पुरुषार्थ को एक तरफ ये आर्षिंस, अर्फिर आ trabalhar, फिर वो कुछ करता है आखिर बेव जो बन्ता है वो पुरुषार्थ से बन्ता है पर हमारे गलत काम ज्यादा हैं तो हमारे बुद्ध वैसी निर्मित हो जाती है और हमारे वो जो गलत कर्म हैं हमारे बुद्ध को सही रास्ते पर चल नहीं नहीं देते यह कहा है कि यहाँ पर जो देव हैं बवचन में हैं देवा हमारे जो बहुत जारा जो उस तरहें के कर्म हैं वे कर्म हमारे को जब जब हमारे को कुछ अच्छी चीज़ देना चाहते हैं तो हमारे को अच्छी बुद्धी प्राप्त होती है और सही रास्ते पर हम चल पड़ते हैं और जब हमारा नाश होना होता है तो वो ही हमारे कर्म जो आगे आ जाते हैं और हमारे बुध्धी कुमार्ग पर ही चलती चली जाती है तो यहाँ पर यह बड़ा, बड़ा बात यहाँ पर कही कि znak जो ये देवगण हैं, देवगण जब हमारे को कुछ अच्छा देते हैं, अच्छा देना चाहते हैं, देवगण जिस पुरुष को पराभूत करना चाहते हैं, उसकी बुद्धी को भी खीच लेते हैं, और देवगण जिसको अच्छा कुछ देना चाहते हैं, उसको बुद् उशर आता है तो उसकी बुद्धी जो है जब निर्मल होती है तो वो सही रास्ते पर ले जाती है और जब दुख भोगने का समय आता है तो मनुस्की बुद्धी मलिन हो जाती है और उसकी अनुशारी चलती रहती है काम ही नहीं करता है दिमाग जो है कंप्यूटर काम करना छ तो ये कर्मों से ही तो बुद्धी बनी हैं। तो इस से आप अपने भागय का निर्मान तो कर रहे हैं। तो ये जो कुछा आप कर रहे हो इसको ये रूची और शद्धा से आप कर रहे हैं, तो ये ज्यादा लाब होगा। और यदि इसमें रुची और श्रद्धा नहीं दिखाते तो इसमें कमलाब होगा, तो ये भागी का इस तरह निर्मान होता है, हम जो कुछ भी करते हैं, उससे हमारा भागी बनता रहता है, और जैसा हमारा भागी बन गया, उसकी अनुसारी फिर हमारे पुरशार्त होते हैं, बहुतीवर पुरशार्त क्यों नहीं हो पाते हैं हमसे, एक आदमी बहुतीवर पुरशार्त ही है, दूसरा आदमी नहीं है, इसके पीछे भी क्या कारण है, एक इतना मेहनत करता है, जिस रास्ते में भी चल रहा है, स्वामी जी इतनी मेहनत करते हैं, तो ये कहते हैं कि उन पुर्शार्थ कर रहे हैं और पुर्शार्थ से फिर भाग्य बनता जा रहा है तो भाग्य जो होता है वो हमारा पिछले कर्म के पिछला जो कर्म है कल जो हमारा भाग्य होगा वो आज के पुर्शार्थ से बनेगा और आज जो हमारा भाग्य है वो कल के पुर्शार्थ से बन हुआ है इस जन्म का जो हमारा भाग्य जैसे भाग्य से यह शब्द आप को ऐसे नहीं कि भाग्य कोई ऐसा पुरुशकार या कोई दंड है कि जैसे कि किसी आदमी को कुरूप बना दिया किसी आदमी को बुद्धी हीन बना दिया और कह देते हैं ना इसके तो भाग में ही नहीं यह चीज तो वो उसने जो कुछ जो कुछ उसने कमाया उसको मिल गया वो उसने पूर जनम में बुद्धी के लिए प्रैतन किया तो बुद्धी मिल गई इस जनम में शरीर के लिए प्रैतन किया तो इस जनम में शरी इतना पसंद करते हैं कि ये बोलता ही चला जाए और दूसरे आदमे की वाणी हमें बिल्कुल पसंद अच्छी नहीं लगती है सुनने में करकस सी लगती है थोड़ी देर में ही बोर हो जाते है उसकी वाणी सुनते सुनते उसकी एक आदमी का जो एक आदमी को देखने से हमें भोती अच्छा लगता है एक आदमी को देखते ही हमारे को मन खिन हो जाता है ये सब चीजें हमने कमाई हैं तब हमें मिली हैं और इस जनम में भी कमा रहे हैं पिछले जनम में कमाई तो जनम के साथ ही हमारे को ये सारी चीजें मिलती हैं माबाप मिलते हैं तपश्वी माबाप मिलते हैं और जियानी माता पिता मिलते हैं धनाड माता पिता मिलते हैं अलग-अलग जो कमाया जैसे एक आदमी ने जीवन भर तपश्या की जियान में रहा तो उसको तो जियान की तपश्चरिया की भूख है तो उसको वैसा ही मातापिता मिलते हैं, वैसा ही माहूल मिलेगा, वो करोड़ पती हर पती घर में क्यों जाएगा? जिवन भर पैसे कमाए पैसे का दान किया तो फिर वो ऐसे जियान के माउल में नहीं जाएगा वो पैसे वाले के घर में पैदा होगा जाकर के एक राजा के घर में पैदा होता है तो वो राजा के घर में जो आता है वो भी तो इसी तरह के कर्म प्रवाह वाला आता है पहले जनम में भी वो इसलिए तो राजा के पुत्र राजा हो जाते हैं उसमें कुछ योगता भी क्वालिटी भी आई जाती है पूरु जनम का भी गेड होता है प्रवाह होता है और इस जनम में भी वो जो पूरु जनम का फ्लो होता है कर्मों का इसलिए तो और आजा है कि घर में पैदा हुआ और इस जनम में भी वो बाले काल से कर्म सुरू हो जाते हैं हम किसान के घर में जाकर के बाले काल से हमारे फिर वैसे ही कर्मों का प्रवाः चालू हो जाता है एक विद्वान के घर में हम पैदा होंगे तो कर्म का प्रवाः वैसे ही चालू हो जाता है तो ये आपको मेरे ख्याल में स्पष्ट हो गया होगा ये दैव और पुर्शार्थ का जो ये एक बड़ा एक कॉंसेप्ट है कि इसमें दैव बलवान है एक बात अच्छी तरह से अपने मिन में बिठा लो कि बिना कर्म के हमारे को कुछ भी नहीं मिलता है जिसको हम दैव कहते हैं वो कर्मू का ही एक पका हुआ फल होता है जिसको हम भाग्य कहते हैं दैव कहते हैं जिसको हम फिक्स्ट फेट कह रहे हैं वो fixed fate हमारे कर्मू से बना है कर्मू से उस तरह का निश्चित हो गया है हमने अपने कर्म करके हम किसी व्यसन में पढ़कर के शराब के आदे डाली या गुटका या धुम्रपान करने के आदे डाली मांस खाने के आदे डाली और कलब में और मूवी देखने में मस्त रहते हैं ये सारे कर्मू से तो अभ्यास में आई ये चीजें और एक व्यक्ति जो है मौन रहता है एक व्यक्ति निरंतर तपश्चरिया में रहता है साधना में रहता है अंतरमुक रहता है मैत्री, करुणा, मुधिता, इन सब की साधना करता है दूसरों को देख करके अपने मन को बार बार सुझाव देता है कि मुझे सुखी व्यक्तियों को देख करके मित्रता का भाव लाना है किसी सुखी व्यक्ति से इर्शा नहीं करनी बार बार अपने को सुझाव देता है कि सुखी व्यक्तियों को देखकर मुझे इर्शा नहीं करने इर्शा भी कर सकता है सुझाव देगा तो वो उस पर रोक लगेगी इर्शा पर और वो कहता है कि मुझे तो मित्रता का भाव लाना है दुखी व्यक्तियों को देखकर मुझे हर्शित नहीं होना, मुझे करुणा उनके प्रति दया, करुणा का भाव लाना है ऐसे अपने को सुझाव देता है तो बार-बार सुझाव देने से वो चीज़ें हमारे स्वभाव में आ जाती है हमारे चरित्र का अंग बन जाती है पूरुकृत कर्मों के फल भोगने के लिए प्रानी का जो उनुख होना ये दैव कहलाता है पूरुकृत कर्मों का फल भोगना ही पड़ेगा वो नश्ट नहीं हो सकता किन्तु सुख दुख रुप भोग की अनुभूती को मनुष अपने धैरे रुप गुण से कुछ कम कर सकता है दुख आया अपने धैरे के कारण उसको कम कर सकता है और पुर्शार्थ नए कर्म को उत्पन करके भावी दैव को ठीक कर सकता है तो कोई विरोध नहीं इन दोनों में दैव के आस्त्रे कर्म रही तो कर बैठना बिल्कुल मूर्खता है कि हमारे भागे में होगा तो मिल जायेगा यह विचारी मूर्खता का है जो कुछ मिलना है वो कर्म से मिलता है तो हमें कर्म तो करते ही रहना है इसी का नाम पुर्शार्थ है और अपने स्वाभावी कर्म से जो हमें मिलना है वो भी मिलता रहेगा केवल पुर्शार्थी जो होते हैं वो हैंकारी हो जाते हैं और केवल दैव के उपर बरोशा करने वाले आलसी हो जाते हैं ये दो बाते हैं हमें ध्यान रख लेनी चाहिए जो फ्री विल को ज़्यादा मैत्व देते हैं वो हैंकारी हो जाएंगे जो fixed fate को ज़्यादा मैत्व देते हैं वो आलसी हो जाएंगे कुछ करेंगे नहीं तो दैव का अपना इस्थान है, fixed fate का अपना इस्थान है और free will का भी अपना इस्थान है हमारे को चुनाव करने के लिए चुनाव करने के लिए जब समय आता है तो उस चुनाव में हम free will का प्रयोग कर सकते हैं चुनाव में हम free will का प्रयोग करेंगे हमारी इच्छा इसका चुनाव करें या इसका चुनाव करें तो उस समय fixed fate नहीं है चुनाव के समय पर एक दृष्टी से fixed fate भी होता है चुनाव करते समय भी आदमी को वही चुनाव करेगा न जो आज तक उसकी प्रकरती में रची पची चीजे हैं वो जैसे तपश्या का, साधना का और इन सब चीजों का क्यों चुनाव करेगा भगवान का ये सब चुनाव क्यों करेगा वो जब वो उन चीजों का महत तो उसको अभी तक है ही नहीं जैसे एक बच्चा होता है एक तरफ टोफी रखी जाए और एक तरफ रोयल स्रोय या BMW कार खड़ी कर दें तो वो क्यों चुनाव करेगा BMW वो तो जो है टोफी का ही चुनाव करेगा तो हम सब की ऐसी स्थिती हो रही है चुनाव के समय बच्चा जैसे टोफी का चुनाव करता है हम ऐसे ही छोटी-छोटी चीजों का जो थोड़ा-थोड़ा सुख देने वाली चीज़ें उनका चुनाव करते हैं तो हमारे को ये देव की जो कहानी है मैंने प्रसंगवस आपके सामने रखी नदेवा दंडमादाय रक्षंती पशुपालवत यम्तु रक्षितु मिच्चंती बुध्या सम् विभजंतितम बुध्धी से उसको युक्त कर देते हैं यथा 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 ही पुर्शा कल्याने कुरुते मनह तथा कतास सरवार था सिध्यन तेनात्रशन सेया जैसे जैसे मुनुष कल्यान में अपना मन लगाता है उसके सारे काम सिध्ध होने लगते हैं सुब कर्मों में जैसे मनुश अपना मन लगाता है वैसे वैसे उसके सभी प्रयोजन इच्छाएं सब पूर्ण होने लगती है यह जो माया भी होता है माया के साथ जो ठेरा माया के साथ जो अपना मन लगाया हुआ है छलकपट के साथ जिसने मन लगाया हुआ है ऐसे व्यक्ति को यह जो वेद हैं यह जो जियान है जियान की बाते हैं आप सब वेद ही पढ़ रहे हो यहाँ पर जो बैठते हो विदुर निती भी तो वेद का ही रूप है जियान का रूप है तो जो भी जियान की सत्य जियान की जो बाते हैं उसको वेद कहते हैं तो नैनम चंदान सी व्रिजना तारयंती, मायावी नम, मायावी व्यक्ति को ये जो वेद मंत्र हैं, जो चंद हैं, ये पाप से नहीं तारते हैं, मायावी को पाप से नहीं तारते हैं नीडम सकंता इवजात पक्षा जैसे ये पक्षी गण होते हैं जब इनके वो होते हैं न पंक निकलाते हैं नीडम सकंता इवजात पक्षा घोंसले को जैसे ये छोड़ करके उड़ जाते हैं संदान सी एनम प्रजयती अंतकाले जैसे पंक निकल आते हैं तो नीड को अपने घोंसले को छोड़ करके भाग जाते हैं उसी प्रकार वेद भी मायावी पुरुष को अंतकाल में छोड़ करके भाग जाता है जो वेद है ये भी उसके साथ नहीं रहता है जैसे घोंसले के साथ नहीं रहता है जब पंक निकल आते हैं तो छोड़ करके पार जाता है मनु मारज ने भी कहा एक जगे वेदास त्यागस चे यज्यास चे नियमास चे तपांसी चे नविप्रदुष्ट भावस चे सिध्धिम गच्छन्ति करही चित जिसके भाव में दोश है उस व्यक्ति को ये सारी चीजें लाव नहीं पहुंचाती है वेद, त्याग, यज्य, नियम और तप जो भावदुष्ट है उसको लाव नहीं पहुंचाती ये चीजें भावदुष्ट नहीं होना चाहिए वेदाध्यन पापाचरण और पापकर के फल से बचाता इसमें कोई शक नहीं है जो वेदाध्यन होता है वो पाप से, पापाचरण से, पापकर्म से हमें बचाता है इसमें कोई शक नहीं पर मायावी को नहीं बचाता इसमें यही का है मंत्र में, श्लोक में कि मायावी नम मायय या वर्तमानम जो मायावी है जान प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् के फल भोग से नहीं बचाते बड़ी अच्छी उपमादी नैनम छंदान से व्रिजनात तारयंती वेद इसको पाप से व्रिजन कहते हैं पाप से नहीं बचाते माया विनम मायया वर्तमानम नीडम शकुंताई वजात पक्षा जैसे पंक निकलने के बाद ये पक्षी घोंसले को छोड़ कर भाग जाते हैं ऐसे ही ये वेद अंत काल में अंत समय में ये वेद एनम प्रजहती इस व्यक्ती को पापी व्यक्ती को ये वेद छोड़ देते हैं उसके साथ नहीं जाते जो सारी उमर वेद पढ़े वेद पढ़ाए सुनाए पर भाव में दुष्टता है अपने भाव को शुद्ध नहीं कर रहा है तो वो वेद हैं वो यही रह जाएंगे और वो वेद अपना अलग हो जाएंगे इसको छोड़ देंगे अपने आप यात्रा कर अपनी अगे की यात्रा अगली यात्रा अभी इस जनम में किसी व्यक्ती ने वेद पढ़ार उसके सहारे उसने खुब धन आईश्वरिये और भोग खुब इखटा कर सकता है वो तो मतलब विद्वान की पूजा होती है दूसरों को अच्छी कथा सुनाएगा अच्छी अच्छी बातें करेगा तो वो भी एक कर्म है ना उसका फल उसको मिलेगा पर अपना संसकार नहीं कर रहा है दूसरों को तो बता रहा है पर उन बातों से अपना अपना निर्मार नहीं कर रहा है अपने आपको नहीं बना रहा है तो ऐसे व्यक्ति को अंतकाल में वेद छोड़ देते हैं वो व्यक्ति का जो अपना स्वभाव है वो ही साथ जाता है अगले जनम में यदि वो क्रोध ही है तो वो क्रोध साथ चला जाएगा वेद साथ नहीं जाएगा उसके कि उसकी रक्षा कर दे अब लोबी है तो लोब साथ जाएगा मोही, एंकारी, इर्शालू, कामी जो भी कुछ है वो साथ चले जाएंगे और आगे एक बात कहा मद्यपानम कलहम पूग वैरम भारिया पत्यों अंतरम ज्याति भेदम राजत द्विष्टम इस्त्री पुन सहयोर विवादम वर्जयान ने आहू यस्चपंथा प्रदुष्टा ये वर्ज बताए हैं क्या-क्या, सरापीना, कलहे करना, लड़ाई जगडा करना समू से वहर करना समू का मतलब जो अनियत वृत्ति वाले अर्थ काम में लगे हुए कुछ लोग होते हैं पूग शब्द का एक सामन समू अर्थ भी होता है और एक पूग का एक विशेश अर्थ भी होता है मतलब जो एक अनियत वृत्ति वाले अलग-अलग जो नाना जातिये, अनियत वृत्ति वाले, अर्थ काम प्रधान, जो कुशित संग एक निश्चित लोगों का टोल होता है, उसको भी पूग कहते हैं तो संग सामाने का वाचक समझो पूग कुछ लोगों का समू हो और समू के साथ हम वहर करते हैं, तो ये ठीक नहीं है भारिया पत्य और अंतरम, और पती पत्नी के बीच में भेद डालना, पती पत्नी के बीच में भेद पैदा करना, ज्याती भेदम, और संबंदियों में भेद पैदा करना, राजत द्विश्टम, राजा से द्वेश या राजा जिस से द्वेश करता है उसको राजत द्विश इनको त्याज्य कहा है और जो दुष्ट मार गए उसको भी वर्ज्य कहा है मद्यपान कलह जगड़ा पखेड़ा करना समुदाय से विरोध भारिया पती में भेद पैदा करना भारिया मानी पतनी सम्मन्नियों में फूट डालना, राजा से द्वेश करना और इस्त्री पुर्षों में विवाद पैदा करना इन सब कर्मों को साधु पुर्ष छोड़ दें इन कारियों में पुर्ष को प्रवर्थ नहीं होना चाहिए इसी प्रकार बुरा मार्ग भी त्याजिमाना गया यस्च पंथा प्रदुष्टा जो रास्ता बुरा है उसको छोड़ देना चाहिए सामुद्रिकम वनिजम चोर पूर्वम, शलाग पूर्वम चे चिकिच सकम चे अरिम चे मित्रम चे कुशीलवम चे नैतान साक्षे इत्वधि कुरवीच सब्त यह साथ है इनको शाक्षी नहीं बनाना चाहिए जो हस्तरेखा देखने वाला सामुद्रिक सामुद्रिक होता है जो हस्तादी की रेखा का परिक्षक होता है वनिजम जो बनिया होता है चोर पूर्वम पहले जो चोर होता है चोर पूर्वाम अब चोर नहीं पहले चोर है तो उसको भी साक्षी नहीं बना शलाक धूरतम शलाक धूरतम ये जुवारी अर्थ भी होता है एक शलाक धूरतम का और एक अर्थ ही भी किया है जो कूट तुला वाला जिसकी तराजू की डंडी का छिद्र ठीक ना हो या उसके भीतर कोई दूसरी कोई दूसरा पदार्थ भर लिया हो ऐसी कई कुछ योजना बना ली हो कई लोग जो है तराजू के नीचे वो लगा लेते हैं चुम्बक तो इस तरहें का सलाक धूरतम चिकिट सकम चाए और ये जो वैद्दे होते हैं इनको भी अरिम चाए मित्रम चाए शत्रू को और बहुत ज़्यदा कोई मित्र है हमारा उसको भी और कुशी लव जो गाना बजाने वाले होते हैं उनको भी इनको साथ को जो है साक्षी के रूप में ना रखे मानागनिहोत्रम उत्मान मोनम ये पहले भी आया है कि परिमित सास्त्र प्रमान के अनुसार जो अगनिहोत्र होता है सास्त्र प्रमान के अनुसार मान का थियां प्रमान मोन होता है माने नदीतम, शास्त्र प्रमान के अनुसार जो अध्यनादी किया हुआ, मान यज्या, प्रमान पूर्वग, शास्त्र प्रमान के अनुसार जो यज्ये, एतानी चत्वार या भैंकराणी, ये चार चीजें आदमी को अभै प्रदान करती हैं, पर गलत डंग से किये जाते हैं शास्त्र विरोधी डंग से किये जाते हैं तो यही भैप्रदान करती है अब कुछ चीजें किनाई है कि अगारदाही बिना अपराद दूसरों के घर में आग लगा दे अगारदाही घर में आग लगा दे कुंडाशी कुंड से खाने वाला मतलब सर्वभक्षी, जो कुछ खाने के लिए तैयार हो जाए, एक और भी अर्थ होता है कुंडाशी का, कुंडाशी शब्द का एक अर्थोर होता है, कि जो कुंड नाम का पत्य, जो पती के जीते वे विचार से उत्पन हो, उसको कुंड कहते हैं, और कुंडाशी मने, ऐसे व्यक्ति के साथ रहना और उसको, कुंड नामा का पत्य जो पती से जीते हुए वेविचार से उत्पन और उससे जो जीए उससे अपना भुजन प्राप्त करे पती के रहते हुए जो वेविचार से उत्पन बालक है उसको कुंड कहते हैं और उससे जीने वाला कुंडाशी सोम विक्रई पहले सोम बेचना भोती निंदित कर्म समझा जाता था तो सोम विक्रई हमारे समय में भी दूद बेचना ही निंदित समझा जाता था और फिर उसके बाद ये व्यवस्थाई कि दूद बेचना दूद की कमी होने लगी तो दूद बेचना निंदित नहीं हुआ भई पानी मिलाना निंदित है फिर बोले कि भई पानी 5% पानी मिलाना निंदित है फिर 10% पानी मिलाना निंदित है फिर 50% पानी मिलाना निंदित है और अब तो मतलब जैसे तैसे कुछ भी करो कोई मतलब बेचने वाले कोई उसमें गल्टी नहीं मानते मतलब जितना मर्जी वो पानी मिलाते हैं यही नहीं मैंने स्वेम अपनी आखों से देखा है वो नहर के पास दूद लेने वाले जाते हैं अपनी आखों से देखा मैंने कोई ऐसा मतलब जूठी बात नहीं बता रहा और उसमें नहर में चलता हुआ जो पानी होता है उसको उठाया और कही डॉल लू पानी उसमें डाल लिया तो ये सब चल रहा है कार काम परवकार परव अनिदार जो त्रिशूल आदी बान को कहते हैं पर्वकार मतलब होगा पर्व मानी अनीदार जो पहना जो त्रिशूल जैसे बाण को कहेंगे, जो शरीर में प्रिष्ट हो जाने पर निकल ना सके तो ऐसे बाणों का प्रयोग वर्जित था और इसमें कहा है कि पर्वकार कमलब अनीदार बाण बनाने वाला, उनका प्रयोग करने वाला दोनों हो सकते हैं तो बान का जो प्रयुकता है वो भी निंदित ये कुछ निंदित सूचियां दे रहे हैं सूची मित्र दुख पारदारी का सूची का मलबद चुगल खोर और मित्र से द्रो करने वाला और पारदारी का परदारा में रमन करने वाला परिस्त्री म के साथ रमन करने वाला ब्रून हा ब्रून त्यारा गर्भ बात करने वाला और गुरु तल्प गामी गुरु पतनी से गमन करने वाला गुरु तल्पी यस्चे स्यात पान पोद्विजा और जो ऐसा ब्रामन जो की शराप पिने वाला शराप पिने वाला ब्रामन अधी जो मर्म तुद है काकय सब्द का यहां पर अर्थ होगा जो मर्म इस्थान पर जैसे कहीं उनको घाव दिखाई देता है वहीं कववजा करके उसको करता है छेड़ छाड़ करता है तो काकय और अति तीक्षन मानि बहुत तीक्षन स्वभाव और आगे यह कह रहे हैं महाक्रोधी कह सकते हैं माति तीक्षन नास्तिक जो वेद और पुनर्जन में इन सब को जो नहीं मानता है वो नास्तिक और वेद निंदक वेद की निंदा करने वाला श्रू प्रग्रहना जिसके यहां अवन करने के लिए तैयार हो जाए एक दिन मैं बोल रहा था श्रू आ लेकर घूमने वाला अयाज जी आजी बोलते हैं कोई भी चाहिए उसके कोई भी कह दे कि हमारे आवन करवा दो वहीं बैठ गया वरात्या है वरात्या का मतलब होता है जो वरात्या शब्द के दो अर्थ होते हैं एक अच्छा अर्थ होता है और एक खराब अर्थ होता है जो की अपने नियमादी से पतित है उसको भी वरात्य कहते है और भगवान को भी वरात्य कहते हैं तो पतित व्यक्ति को वरात्य कहा है यहां पर धर्म सास्त्रकारों ने मतलब जिसका नियत समय पर उपनेन नहीं हुआ हो उसको वरात्य कहते हैं तो ऐसा व्यक्ति पतित माना जाता है प्रतेक द्विजबालक के लिए विद्याध्यन अनवारी था पहल आ पर ब्रहम का प्रतिवादन आवरात्य तो एक ही सब्द के दो विरोधी अर्थ हो रहे हैं, तो यह कारणी है कि एक तो इसका प्रवर्टीनीमित है, व्रीधातू, व्रीधातू का मतलब होता है, अपने को जो छिपाए अध्यनादी सतकर्मुष जो अपने को ढखे छिपाए वरिये वरणे और वरिये आवरणे दो धात्वे होती है आवरण करना भी वरी धातु का अर्थ होता है और वरण करना भी वरी धातु का अर्थ होता है तो आवरन वाली जो धातू है उससे तो वरात्य सब्द पतित अर्थ वाला होगा वरतूं से जो पतित है उसको वरात्य कहेंगे वरीये आवरने जो अधिनादी सतकर्मों से अपने को ढखे, छिपाए, दूर रहे, वो वरात्य और दूसरा वरन अर्थख वरीदातू से जो स्विकार करने योगे उसको वरात्य कहते हैं तो प्राचिनकाल में अर्थ बेद से यह दोनु शब्द चलते थे, जैसे एक ग्रिना शब्द है विदुरनिती में ग्रिणा शब्द दान के अर्थ में भी आता है दया के अर्थ में ग्रिणा दया के अर्थ में भी आता है और ग्रिणा जो ग्रिणा के अर्थ में भी आता है आजकल जो प्रसलित अर्थ है ग्रिणा का हेट अंग्रीजी में जिसको hate कहते हैं उसमें भी आता है और घ्रिना का मतलब दया तो positive अर्थ भी है, negative अर्थ भी है कभी-कभी ऐसा होता है एक-एक सब्द के विपरीत अर्थ वरात्या कीनाश है कीनाश का मतलब होता है कीनाश का मतलब यहां पर वैसे तो किशान होता है पर यहां किशान अर्थ नहीं है, यहां कुरूर अर्थ है, कुरूर, और आत्मवान, आत्मवान का मतलब है यहां पर, कुरूर और समर्थ बहुती ज्यादा जो, ऐसा व्यक्ति, जो कुरूर और समर्थ होते हुए, हाँ, आत्मवान का मतलब है समर्थ, समर्थ होते हुए, रक्षिती उक्तह योहिंसाद, समर्थ है कोई, और उसको सामने जाकर के कोई कहे कि मेरी रक्षा करो और फिर भी मार दे, समर्थ के समर्थ के सामने कोई जाकर के कहे कि देखे, आत्मवान अपी रक्षिती उक्तह योहिंसाद, रक्ष ऐसा कहे जाने पर, जो हिंसा करे, सर्वं ब्रम्हभी समा, ये सारे जुतन, सर्वे ब्रम्हभी समा, ये जितने भी गिना दिये, ब्रम्हत्यारे के समान होते हैं इसमें जो गिना दिये कि ये लोग ब्रह्म हत्यारे के समान होते हैं त्रणोल कया ज्यायते जातरूपम वृतेन भद्रो व्यभारेन साधू शूरो भएस्वर्थ कृछेश उधीरा कृछेश वापत सुसुरिधस चार अश्चे त्रणोल का से जातरूप सोने की पहचान होती है मानि छेदन और तपाने से त्रण कहते हैं त्रण का तिनकार्थ भी होता है और त्रण का मलब छेदन करना छेदन से और अल्गा तपाने से चतुर भी प्रकारई कनकम परिक्षते निर्घर शनत छेदन तापन ताड नई चार प्रकार से सोने की परिक्षा होती है एक तो कशोटी पर घिसने से, छेदन काटने से और तापन मानि उसको तपाने से और ताड नई मानि चोट मारने से तो त्रिन सब्द यहां छेदन अर्थ वाली त्रिद धातु से बना है तो इसका छेदन अर्थ बिना खीचाता नहीं के हम कर सकते हैं और उल्का का अर्थ अगनी ज्वाला होता है तो त्रिनम चे उल्का से त्रिन उल्कम त्रणोल का शब्द का मतलब ये हो जाएगा कि छेदन और तपाने से सोने की पहचान होती है आचार से उत्तम भद्र वृत्यन भद्रा कोई आदमी कितना उत्तम है उसके आचरन से परिक्षा होती है व्यवारेन साधू बरताव से साधू अच्छा बुरे की पहचान हो जाती है शूरह भयेशू भय के प्राप्त होने पर उसके शूरवीर कौन शूरवीर है इस बात की पहचान हो जाती है अर्थ कृच्छेशु धीरा, धन संकट उपस्थितोने पर धीर की पहचान हो जाती है, अर्थ का संकट उपस्थितो तो धीर की पहचान होते है, कृच्छेशु आपच्छु और घोरापत्ती के समय पर सुरिदास चारयस चै, चैजमा आरया, शत्रु और मित्र की पहचान हो कुछ चीजें आगिनाई हैं, अर्थ संकट उपस्थिन होने पर वीर की पैचान, धहरीवान है या धहरीवान, अर्थ कृच्छेश धीरा, धन संकट अर्थ संकट होने पर धीर की पैचान है, धहरीवान है या धहरीवान है, और घोरापत्ती के समयन सत्रुमित्र की पैचान ह होती है और भैश शूरा भैयों की प्राप्त होने पर सूर वीर की पहचान होती है शाध इच्छाबल्वती होती है तो आजमी को धैरी धारण नहीं घरने देती जैसे किसी आजमी का प्रिय वियोग हो जाए अब और धैरी धारण नहीं कर पा रहा है क्योंकि उसकी इच्छाथे कि ये मेरे साथ रहे अब ति deposit के गई और जो है वो चला गया मृत्यु प्राणान धर्मचरियाम अशुया मृत्यु प्राणू का हरण कर लेती है और जो अशुया होती है धर्मचरिया का हरण कर लेती है धर्म के आचरण को अशुया मनि गुणों में दोशारूपन किसी के गुणों में दोस देखना धरमचरिया को नश्ट कर देती है क्रोधा श्रियम और क्रोध जो है धन संपत्ति और शोभा को नश्ट कर देता है श्री के दो अर्थ है धन संपत्ति और श्री मनि शोभा एक पुरुशुक्त में मंत्र आता है श्री श्च ते लक्ष्मी श्च ये भगवान की दो पत्नियां बताई एक श्री है एक लक्ष्मी है लक्ष्मी मनि प्रॉस्परेटी और श्री का मतलब शोभा तो क्रोध श्री को नश्ट कर देता है शीलम अनार्य सेवा और जो अनार्य सेवा है ये शील को नश्ट कर देती ह अनारिय सेवा शील को नश्ट कर देती है रियम कामा और जो ये काम है वो लज्जा को नश्ट कर देता है सर्वमेवा अभिमाना ये मैं पहले भी कहा था कि आसुरों का अभिमान के कारण से पराभव हुआ पराभव का मुख कहा है शत्पत ब्रामन में कहा कि अभिमान के कारण पराजित हो गए असुर लोग अभिमान नहीं करना अभिमान पराजे का मुख है यहीं से पराजे गिरावट सुरु होती है जैसे जैसे अभिवान बढ़ता है मन्स वैसे वैसे गिरता चला जाता है और यहाँ पर एक लोब की बात कही कि लोबस चेद अगुणेन किम पिशुनता यद्यस्त किम पात कही यदि लोब हो तो अन्य अवगुणू की क्या हो शकता लोबी पुरुष में अन्य सभी अवगुण स्वेम उपस्थित हो जाते हैं और चुगली का अवगुण हो जूटी चुगली करता है तो किसी में दोश हो तो अन्य पातक कर्मों की क्या हो शकता चुगली करने का दोश हो तो दूसरे पापों की क्या हो सकता चुगल खोरने साम समझो की सारे पाप कर लिए तो ये सिक्षाई चल रही है सेश हम कल विचार करेंगे आज यहीं विराम देते हैं ओ शांती ही, शांती ही, शांती ही